इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना महमारी से जूज रही है कोरोना वाइरस को देखते हुए देश में 17 मई तक लॉकडाउन लगाया गया है लॉकडाउन के बावजूद भी देश में कोरोना पीड़ों की संख्या 67,800 के पार बहुच चुकी है वही 2,216 लोग अब तक कोरोना से अपनी जान गवा चुके हैं लेकिन इन सब में 21,229 ये वो ही राहत देने वाला आकड़ा है जिन मरीजों ने कोरोना से जंग जीती है उनका वही मध्यप्रदीश की आर्थिक राजधानी इंदौर की बात की जाए तो इंदौर रैड जोन में हैं और यहां कोरोना पीड़ों की संख्या 1800 के पार पहुच चुकी है वही 90 लोग कोरोना से अपनी जान गवा चुके हैं लेकिन इन ही में 800 इंकानवे लोग ऐसे हैं जिन्होंने कोरोना से जंग जीत ली है और स्वस्थ होकर अपने घर लोटे हैं आईए हम आपको मिलाते हैं कुछ ऐसे ही लोगों से जो शेहर के अलग-अलग अस्पतालों से कोरोना से जंग जीत कर स्वस्थ होकर अपने घर लोटे हैं अज हैं जी में नाम सन्तोस है मैं बिहार के रहने वाला हूं और हमारे मुख्य मंद्री में करोना का इलाज कर वाया है उसको धन्यवाद करना चाहता हूं पदमा जेन, डीवयाली सुदामा नगर, यहां के जो स्टाफ है, उनकी सेवा से मैं बहुत प्रसंद हूँ, मैं बहुत अच्छी होके घर जा रही हूँ, और उन सब लोगों का धन्यवाद करती हूँ, मुख्यमंत्री जी को भी धन्यवाद करती हूँ. अच्छी हो गई हूँ, और धन्यवाद मुख्यमंत्री का, मैं अच्छी होके जा रही हूँ.